नमस्कार, जय हिंद। LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आप सभी प्रतियोगी साथियों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हम लोग एक नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने उपस्थित हैं और उस प्रोग्राम का नाम है हमारा संविधान SIDHI BAAT। दोस्तों, यहाँ पर हम लोग केवल और केवल संविधान की जो महत्वपूर्ण बातें होती हैं केवल उसी की बात करेंगे और उन बिंदुओं पर नजर डालेंगे जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण होता है। आज का हमारा टॉपिक है निर्वाचक मंडल यानी कि electoral college. यहां से आपको सवाल पूछे जाते हैं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए क्या निर्वाचक मंडल होता है, उसमें कौन से लोग शामिल होते हैं, और यहां से थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन भी बनता है परीक्षाओं के अंतर्गत, तो उसी को हम लोग आज दूर करेंगे और बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे कि कौन सा पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इन दोनों के हम लोग निर्वाचक मंडल यानी कि electoral college की बात करेंगे। पहला पॉइंट दोस्त आपके सामने है निर्वाचक मंडल राष्ट्रपति के लिए। और यहां पर एक बात आप जानते हैं कि जो भारत का राष्ट्रपति होता है वो अप्रत्यक्ष रूप से यानी कि इनडायरेक्टली इलेक्शन इसका होता है देश की जनता के द्वारा। और यहां पर आपको जो पॉइंट दिया गया है, अक्सर आपसे सवाल पूछा जाता है कि राष्ट्रपति का जो इलेक्शन होता है वो प्रत्यक्ष होता है या अप्रत्यक्ष, तो ध्यान में लगाना है आपको कि राष्ट्रपति का इलेक्शन हमेशा अप्रत्यक्ष होता है यानी कि इनडायरेक्टली बाय द पीपल। और इसके बाद में आपको ध्यान में रखना है संविधान का अनुच्छेद चौवन यानी कि आर्टिकल 54 के अंतर्गत आपको बताया गया है कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होगा, इलेक्शन होगा राष्ट्रपति का, वह एक निर्वाचक मंडल यानी कि electoral college के जरिए इसका इलेक्शन किया जाता है। तो इस बात को आप ध्यान में रखिए, आर्टिकल 54। इसके बाद में समझना है कि जो राष्ट्रपति का electoral college होता है इसमें कौन-कौन से लोग शामिल होते हैं, इसी बात में आपको कंफ्यूजन होता है। यहां पर आप देखेंगे तो आपको लिखा गया है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होते हैं कौन-कौन से लोग, तो दोनों सदनों के, ध्यान में रखिएगा, दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य इलेक्टेड मेंबर होते हैं और ये होते हैं दोनों सदनों के लिए। और दूसरा पॉइंट है कि राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं और केंद्र शासित प्रदेश जिसमें से दिल्ली और पुडुचेरी है, इन दोनों के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। एक पॉइंट यहां पर आपको नोट करने लायक है कि राष्ट्रपति का जो electoral college होता है इसमें केवल और केवल कौन से सदस्य होते हैं, तो ये ध्यान में रखिए, केवल और केवल कौन से होते हैं, तो यहां पर निर्वाचित सदस्य होते हैं। और दूसरा पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि संसद के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होंगे।
इसके बाद में राज्य की जो विधानसभा होती है, निचला सदन होता है, उसके भी निर्वाचित सदस्य इसमें शामिल होंगे। और तीसरा पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, केंद्र शासित प्रदेश के संदर्भ में और दो विधानसभाएं हैं, दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं को भी इसमें शामिल किया गया है। अब इसके अलावा जो आपको ध्यान में रखने वाली बात है, यहां पर आप ध्यान दीजिए, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के द्वारा दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के सदस्यों को यहां पर राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया था। कब किया गया है? तो सत्तरवें संविधान संशोधन 1992 में, और 1 जून उन्नीस सौ पंचानवे से क्या हुआ है, ये प्रभावी हो गया। अब इसके बाद में जो दूसरा पॉइंट है, आपको यहां पर कंफ्यूजन हो सकता है, तो जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है, यहां की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को अभी तक फिलहाल राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं किया गया है। और दूसरा पॉइंट जो आपको ध्यान रखने वाला है वो है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में किसी भी सदन के मनोनीत सदस्य, ध्यान रखिएगा, nominated member will not be, यहां पर क्या होगा कि मनोनीत सदस्य जो होंगे वो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं होते हैं। और दूसरी चीज कि राज्य विधान परिषद के सदस्य भी, चाहे वो निर्वाचित हों चाहे वो नॉमिनेटेड हों, दोनों टाइप के विधान परिषद के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। ये दो पॉइंट यहां पर आपको ध्यान में रखना है, यही आपको कंफ्यूज करता है आपके एग्जाम में जब क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। अब यहां पर ध्यान रखना है कि आखिर इन दोनों चीजों को क्यों मना किया गया है। ध्यान से समझिए कि वर्तमान में केवल और केवल छह ऐसे राज्य हैं जहां पर विधान परिषद यानी कि द्विसदनीय विधायिका का प्रावधान किया गया है। अब आपसे यह भी सवाल पूछा जाता है, तो एक आप ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश और बिहार, और ये तीसरा कौन सा है, महाराष्ट्र है। अब आप देखिए इसमें आपको एक ट्रिक भी बताते हैं कैसे इसको आपको याद रखना है। इसके बाद में देखिए तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना है, और फिर इसके बाद आपको कर्नाटक है। याद कैसे करना है कि जैसे यूपी और बिहार वाले जितने भी लोग होते हैं, आमतौर पर इसको बहुत सीरियसली नहीं लेना है, सिर्फ आपको याद करने के लिए बतला रहा हूं कि उत्तर प्रदेश और बिहार के सामान्य तौर पर ज्यादातर लोग महाराष्ट्र में कमाने के लिए जाते हैं, तो यूपी, बिहार और महाराष्ट्र एक साथ आप ध्यान में रखिए। इसके बाद में दक्षिण भारत के आपको आंध्र प्रदेश और तेलंगाना मिल जाएंगे, और आपने देखा ही था कि साल 2014 में ये दोनों अलग हुए थे, तो एक पॉइंट आपको यहां से, और इसके बाद एक ऐड करना है आपको कर्नाटक को। तो यूपी है, बिहार है, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, और इसके बाद छठवें नंबर पर हो जाता है आपका कर्नाटक। तो जी ये छह ऐसे राज्य हैं जहां पर द्विसदनी विधायिका का प्रावधान किया गया है, मतलब यहां पर विधान परिषद भी है। अब इसके बाद में अगला जो पॉइंट है, जब कोई सभा विघटित हो गई हो तो उसके सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में मतदान नहीं कर सकते हैं। उस स्थिति में भी जबकि विघटित सभा का चुनाव राष्ट्रपति के निर्वाचन से पूर्व न हुआ हो, तो ये पॉइंट भी आपको यहां पर ध्यान में रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि उपराष्ट्रपति का जो electoral college होता है यहां पर कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं। तो उपराष्ट्रपति जो होता है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचक मंडल के द्वारा इसको चुना जाता है। यहां पर आपको यही बात लिखी गई। अब इसमें आपको क्या समझना है कि जब हम लोग बात करते हैं उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की, तो यहां पर संसद के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य, ध्यान रखिएगा कि राष्ट्रपति के इलेक्शन में केवल और केवल इलेक्टेड मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं, जबकि उपराष्ट्रपति के electoral college में इलेक्टेड और नॉमिनेटेड ये दोनों टाइप के मेंबर इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जबकि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में केवल और केवल निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं। अब इसके बाद में देखिए तो अगले पॉइंट पर है कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में यहां पर क्या है कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में विधानसभाओं के सदस्य शामिल नहीं होते हैं, जबकि राष्ट्रपति के इलेक्शन में निर्वाचक मंडल में विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भी भाग लेते हैं। इसके अलावा यहां पर एक बात आपको और भी ध्यान में रखनी है, और वो बात आपको यहां पर ध्यान में क्या रखनी है कि मूल संविधान में व्यवस्था किया गया था कि जो उपराष्ट्रपति है इसका निर्वाचन जो है वो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के जरिए किया जाएगा, लेकिन इस व्यवस्था को 11वें संविधान संशोधन अधिनियम 1961 में इसको हटा दिया गया था। तो यहां पर आपको उपराष्ट्रपति से संबंधित जो electoral college है यानी कि निर्वाचक मंडल, तो यहां पर आपको ये सभी बातें ध्यान में रखनी है। अब इसके बाद देखिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग देखते हैं जो कि इसी electoral college से संबंधित है और यहां से कैसे प्रश्न आपको पूछे जाते हैं इसकी हम लोग चर्चा करते हैं। यहां पर आप देखिए तो क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है। सवाल आपको पूछा गया है कि भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, प्रत्यक्ष रूप से राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा, लोकसभा के सदस्यों द्वारा या फिर अप्रत्यक्ष मतदान से। तो आपको हमने पहले पॉइंट में ही बतलाया था कि राष्ट्रपति का जो इलेक्शन होता है वो अप्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा होता है। सो राइट आंसर आपका यहां पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि अप्रत्यक्ष मतदान के जरिए। अगला सवाल देखते हैं क्या है आपके लिए। तो क्वेश्चन नंबर दो में आपको कथन और कारण दिए गए हैं। कथन और कारण के आधार पर आपको अपने राइट आंसर लगाने हैं। यहां पर कथन कहता है कि भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। और जो कारण दिया गया है कि एक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था है जो दोनों सदनों, जो संसद के दोनों सदनों और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को मिलाकर के बनना है। अब आपको यहां पर यह पॉइंट आउट करना है कि क्या जो कारण दिया गया है वो पूरी तरीके से सही है कि नहीं है, तो आप यहां पर जरा ध्यान दीजिए। तो सही सही स्पष्टीकरण इसका नहीं है। वजह क्या है? वजह इसका ये होता है क्योंकि पहला आप देखेंगे स्टेटमेंट जो है ये पूरी तरीके से सही है, और जो यहाँ पर एक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था है जो संसद के दोनों सदनों और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को मिलाकर के बनता है। लेकिन यहाँ पर छोड़ क्या दिया गया है, तो यहाँ पर अगर आप ऐड कर लें कि दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं के सदस्य भी, दिल्ली और पुडुचेरी के विधानसभाओं के सदस्य को भी अगर इसमें हम इंक्लूड कर लें तो ये आपका रीजन भी सही हो जाएगा। तो इसलिए कथन तो सही है लेकिन कारण जो है वो सही नहीं है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का स्पष्टीकरण है। तो यहां पर आप देखेंगे तो सही स्पष्टीकरण आपको यहां पर नहीं मिलता है, क्योंकि यहां पर दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं को शामिल नहीं किया गया है। तो इस तरीके से राइट आंसर आप क्या लगा लेंगे, ए सही है लेकिन आर इसमें गलत हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर आपके सामने है थर्ड वाला। क्वेश्चन नंबर तीन में आपको दिया गया है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। इसके बाद है सभी विधान मंडलों के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। फिर इसके बाद है सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। और चौथा है दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तो यहां पर आपको राइट आंसर क्या लगाना है, यहां पर आप देखिए तो एक एक करके जब आप पढ़ेंगे तो संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य दिया है, इसका मतलब ये वाला आपका सही है। इसके बाद देखिए सभी विधान मंडलों, और दोस्त आप जब विधान मंडल लिखते हैं तो यहां पर आपको दोनों हाउस को शामिल करना होता है, मींस यहां पर आपको विधानसभा भी शामिल हो जाती है और इसके साथ साथ में आपको यहां पर विधान परिषद भी शामिल हो जाती है। जबकि आप जानते हैं कि राष्ट्रपति के electoral college में विधान परिषद को शामिल नहीं किया गया है, तो सेकंड वाला ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। इसके बाद देखिए सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें शामिल होते हैं, सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य बिल्कुल होते हैं।
दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तो यहाँ पर आपका थर्ड और फोर्थ भी राइट आंसर होगा। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि वन, थ्री और फोर आपका सही जवाब होगा। तो वन, थ्री और फोर आपका ये ऑप्शन नंबर डी में मिल जाता है। तो इस तरीके से आपका सही जवाब हो गया। अब इसके बाद देखिए चौथा सवाल आपके सामने है। देखिए सवाल जो है वो हम लोगों ने पढ़ा था, सारे के सारे तकरीबन वही हैं, लेकिन किस तरीके से आपको एग्जाम में फंसाया जाता है इस बात को भी आपको समझना है। तो पढ़िए सवाल नंबर चार जो है, भारतीय संविधान के सत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है वो दो केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? दिल्ली चंडीगढ़, दिल्ली पुडुचेरी, दिल्ली और दमन दीव, चंडीगढ़ और पुडुचेरी। तो राइट आंसर इसमें आप क्या लगा लेंगे? सत्तरवें संविधान संशोधन के जरिए 1992 में दिल्ली और पुडुचेरी को राष्ट्रपति के electoral college में शामिल किया गया था। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक गण में शामिल नहीं होता है? ध्यान क्या रखना है कि यहां पर शामिल कौन नहीं होता है ये आपसे पूछा गया है। क्योंकि अभी तक आपसे क्या पूछा जा रहा था कि कौन इसमें शामिल है और यहां पर पूछा गया है कौन शामिल नहीं है। जरा ध्यान से पढ़िए, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य ये तो शामिल होते हैं। इसके बाद में देखिए राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य ये भी शामिल होते हैं, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और राज्यों की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य, तो ये शामिल नहीं होता है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है। भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए चुनाव मंडल के सदस्य होते हैं लोकसभा के चुने हुए सदस्य, चुने हुए का मतलब क्या है कि नॉमिनेटेड। इसके बाद में राज्यसभा के चुने हुए सदस्य, राज्य विधानसभा के चुने हुए सदस्य, राज्य विधान परिषद के चुने हुए सदस्य। तो यहां पर आपको ध्यान में क्या रखना है कि जो चुने हुए सदस्य हैं इसका मतलब कि इनका इलेक्शन हुआ है। और यहां पर जब आप ध्यान देंगे तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा इसमें, तो लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा ये तीन शामिल होते हैं, बट विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं होते हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? वन, टू और थ्री यहां पर सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जरा आप देखिए वन, टू और थ्री ये आपको ऑप्शन नंबर बी में मिल जाएगा। ये आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। कभी-कभी आपको कंफ्यूजन होता है चुने हुए का मतलब कि यहां पर आमतौर पर चुनना के मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर इलेक्शन होगा, नॉमिनेटेड नहीं होगा। तो हिंदी और इंग्लिश वर्जन को भी आप क्वेश्चन पेपर में जहां ऐसे शब्दों में आपको कंफ्यूजन हो उसको जरूर देख लिया करिए। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके स्क्रीन पर है। सवाल में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव प्रकरण के लिए सही नहीं है। अब यहां पर आपको चुनाव प्रकरण की बात की गई है, तो पदस्थ राष्ट्रपति की पदावधि से पूर्व उत्तराधिकारी का चुनाव आवश्यक हो जाना चाहिए। इसके अलावा राष्ट्रपति अपना पदभार ग्रहण करने की तिथि से पांच वर्ष तक पद पर रहेंगे। इसके बाद राष्ट्रपति का जो उत्तराधिकारी आने तक कार्यकाल की समाप्ति पर भी वह पद पर बना रहेगा। और चौथा दिया गया है कि निर्वाचक मंडल के अपूर्ण होने के आधार पर राष्ट्रपति का चुनाव स्थगित किया जा सकता है। तो यहां पर आपको सही जवाब क्या हो जाएगा, ये कौन सा इसमें सही नहीं है, तो ये वाला जो है डी वाला जो ऑप्शन आपको दिया गया है, निर्वाचक मंडल के अपूर्ण होने के आधार पर राष्ट्रपति का चुनाव स्थगित नहीं किया जा सकता है, ये आपने देखा है। जबकि ये वाला क्या है, राष्ट्रपति के अपूर्ण होने के आधार पर राष्ट्रपति के चुनाव को स्थगित करने की बात कर रहे हैं, तो ये आपका सही नहीं दिया गया है। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है। अब आपको उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल से संबंधित बातों को ध्यान में रखना है। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किस तरीके से होता है? राष्ट्रीय स्तर पर सीधे चुनाव से, राष्ट्रपति द्वारा मनोनयन से, या फिर लोकसभा के सांसद और विधानसभा के विधायकों से सीधे चुनाव द्वारा, या फिर लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों द्वारा सीधे चुने जाते हैं। तो यहां पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो यहां पर आप देखेंगे तो संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्यों के द्वारा किस तरीके से ये होता है, तो आपको यहां पर यही आंसर देना है। यहां पर आप देखेंगे तो सही जवाब आपका हो जाएगा लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों के द्वारा सीधे चुने जाते हैं, या आप यूं भी कह सकते हैं कि अप्रत्यक्ष रूप से देश की जनता के द्वारा इनका इलेक्शन होता है। तो राइट आंसर आप क्या लगा लेंगे इसमें, ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही हो जाएगा। क्योंकि आपने देखा भी था कि उपराष्ट्रपति के electoral college में कौन शामिल होते हैं, तो संसद के दोनों सदस्य इसमें शामिल होते हैं और इसमें निर्वाचित और मनोनीत दोनों प्रकार के सदस्य शामिल होंगे। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने है। निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है? यहां पर नीचे दिए गए कूट से आपको सही आंसर देना है। सदस्य, लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य, विधानसभाओं के सदस्य, या फिर विधान परिषदों के सदस्य। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर आप देखिए तो सही जवाब आप क्या लगाएंगे, यहां पर आपका हो जाएगा कि इस लोकसभा के सदस्य, और राज्यसभा के सदस्य। मींस क्या हो गया कि संसद के दोनों सदनों के इलेक्टेड और nominated member both are will be participated in the electoral college of vice president. Right answer आप क्या लगा लेंगे इसमें? ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर सही हो जाएगा, केवल एक और दो है क्योंकि विधानसभा के सदस्य शामिल नहीं होते और विधान परिषद के सदस्य भी शामिल नहीं होते हैं। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन आपके स्क्रीन पर है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए और इन कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही हैं। तो यहां पर आप देखिए दो स्टेटमेंट आपको दिया गया है। स्टेटमेंट नंबर वन में है कि राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है। दूसरा स्टेटमेंट है कि राज्यों की विधायिकाओं के सदस्य दोनों के चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर आप देखेंगे तो सही सही कौन सा होगा? यहां पर क्या हो गया, राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है। तो ये आपको बिल्कुल सही दिया गया है। ऑप्शन इसमें देखेंगे तो एक नंबर वाला स्टेटमेंट सही है। राज्यों की विधायिकाओं के सदस्य दोनों के चुनाव में महत्वपूर्ण होते हैं। तो आप जानते हैं कि उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में विधानसभाओं का रोल नहीं होता है, उसमें केवल संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य शामिल होते हैं। तो इसलिए आपका इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि केवल एक वाला स्टेटमेंट इसमें आपका राइट है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक गण के द्वारा किया जाता है जिसके सदस्य होते हैं संसद के दोनों सदनों के केवल निर्वाचित सदस्य। ध्यान रखिएगा, संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य, राज्यसभा के और राज्य विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य, और डी है राज्य विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही जवाब आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इसके बाद देखिए अगला सवाल आपके लिए है क्वेश्चन नंबर बारह। इसमें दिया गया है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किस तरीके से होता है? राष्ट्रीय स्तर पर सीधे चुनाव से, राष्ट्रपति के द्वारा मनोनयन से, लोकसभा के सांसद और विधानसभा के विधायकों से सीधे चुनाव द्वारा, या लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों द्वारा सीधे चुनाव से। तो आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी में आप देखेंगे तो ये आपको यहां पर सही सही जवाब मिल गया है। तो यहां पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? आंसर इसमें आप लगा लेंगे डी वाला। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है? मैं यहां पर जितने भी सवाल आपको electoral college से संबंधित मिल सकते हैं जितने तरीके से आपको एग्जाम में बहकाए जा सकते हैं उन सभी सवालों को हमने शामिल किया है। अब यहाँ पर आपको उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की बात की गई है और यहाँ पर आपको जो कोड दिए गए हैं इसके आधार पर आंसर लगाना है। तो लोकसभा के सदस्य शामिल होते हैं, राज्यसभा के सदस्य शामिल होते हैं, विधानसभा के सदस्य नहीं, विधान परिषद के सदस्य नहीं। तो वन और टू आपका इसमें सही जवाब हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। इसके बाद देखिए आखिरी सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए और इनमें से कौन सा कथन या कौन से कथन सही है या हैं। राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है और राज्यों की विधायिकाओं के सदस्य दोनों के चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये सवाल हम लोग कर भी चुके हैं, जल्दी से इसका आंसर आप सोच लीजिए, सही जवाब इसमें क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर आपने देखा था कि राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। राज्य की विधायिकाओं के सदस्य दोनों के नहीं बल्कि केवल राष्ट्रपति के इलेक्शन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहां पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, केवल एक आपका यहां पर सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हम लोगों का हमारा संविधान SIDHI BAAT प्रोग्राम में आपने देखा है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जो electoral college होता है और जितने सवालों को हमने शामिल किया है आपकी परीक्षाओं में अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए इतने ही टाइप के सवाल यहाँ से बने हुए हैं। तो आप लोग एक बार इस वीडियो को बेहतर तरीके से समझ लीजिए और जो हमने डिफरेंसेस क्रिएट करके आपको बताए हैं कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के electoral college में कौन शामिल होते हैं और कौन नहीं, तो एक बार इस बात को जरा फिर से आप सुनिए कि अगर राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की बात करेंगे तो इसमें संसद के दोनों सदनों के केवल और केवल निर्वाचित सदस्य होंगे, राज्यों की विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य होंगे और सत्तरवें संविधान संशोधन 1992 के जरिए दिल्ली और पुडुचेरी जो केंद्र शासित प्रदेश हैं यहाँ की विधानसभाओं को भी शामिल कर लिया गया, लेकिन सब में आपको लगाना है केवल निर्वाचित सदस्य। जब बात करेंगे उपराष्ट्रपति के electoral college की तो वहां पर आपको ध्यान में रखना है कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में दोनों सदनों के यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित और मनोनीत दोनों प्रकार के सदस्य इसमें शामिल होते हैं। बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब इस पर आधारित जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं हम लोगों ने उसकी प्रैक्टिस भी कर लिया है। आज के लिए बस इतना ही है। हम लोग फिर से एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ हमारा संविधान SIDHI BAAT प्रोग्राम में फिर से मिलेंगे। तब तक आप सभी लोगों को जय हिंद, वंदे मातरम।